कि मुश्कार ये सी पर्थमब्ट साच चात्रहों का स्वागत है आज के लेक्चर में आज हम परवाल भित्ती कोर्ण वीज्ट के बारे में चर्चाएं करेंगे जो परवाल भित्तियां होती है वे समद्र के अंदर चूने से लिमित किलों के रूप में पाई जाने वाली संचना तेहराती है यह है जो सेंटेटार जनतों के पॉलिफ अवस्थाएं होती है उनके बाहिकलकार के रूप में इनका निर्मां किया जाता है कि जो पॉलिफ अवस्था है लेंके टाकी वह इस्थार वद्रूप में पाईलाती है तथा वह एलेहें परणने के द्वारा अपनी तंख्या में मर्दी करती है और इसके मर्दी के मात्यम से इसी करोने का आकार प्रेंटर बढ़ता रहता है जो पुराने पॉलिफ जनतु ह होते हैं मर्दी जाते हैं मर्दी जनतु उन पर उखते रहते हैं इस प्रकार से जो बाही कंकार है मर्दी जनतों का वह एकत्र होते रहता है तीले ग्रूप में और ये तीले फिर परवार गृति ग्रूप में परवर्दित हो जाते हैं जो इभिन दीप हैं उनके चारों और इन परवाल बीद्कियों के निर्मार में मुख्त है जो A ctino जो वर्ग है ऐसे न्रेटा का उसके Medriporide घर के यंतु इसके जानित के यहां में तहेयो करते हैं भाग देते हैं और उन्हें उन्हें सहेयो के लिए हाइड्रो कोलाइण और A ctino visual hota रहते हैं वह भी इसके यामें भाग देते हैं को अलग पीस निर्माण के लिए गरम और उठ्रे पानी की आश्कता होती है इस पानी का ताफ पीजिट से उपन होता है वहां पीस निर्माण आशानी से यह राता है यह इंडो पैसिफिक और के रिजन महोंते हैं घमाण के साइड वाले वहाँ इन टी की उपाचिति अधिक पाई जाती है यह जो coral reef होती है इस प्रकार की पाई जाती है जो पहले प्रकार की coral reef है उसे तक्ति प्रवाद्विष्टी का नाम दिया गया है प्रिंजिंग रीफ की जो coral reef है इस प्रकार की वह है जौना मुख्य रीफ तथा महादिर्पों के तक्तों के चारों और एक प्लेट्फॉर्म के रूप में पाई जाती है और इन coral reef और समुझे तक्तों के मद्द में जो एक जोथाई मील है उसके दूरी पाई जाती है जो समुझे तक है और जो तक्ती प्रवाल मुथ्ती होते हैं उनके मद्द में एक संक्री नहर पाई जाती है इसमें समुझे जल भरा रहता है इसको लेड़ों कहते हैं इसकी जो गहराई है 20 से 30 प्रवाल मुथ्ती है और इसके चारों और प्लेफ जिसे हम तक्ती प्रवाल तो यह आइलेंड है जीप है और इसके चार और एक लागून पाइदा है जिसकी जो गहराई है बीस चेटीस पाइदाती है और उसके बाहर समुद्र के तरफ यह जो जो है फ्रिंजिंग रिफ का पाइदा आता है है जो है जो थक्टी यह प्रवाल भ्रिती होती ईह उसका जो को समुद्री तट्की और समुद्र जो है उसकी तरफ जो उसको हम प्रवाल काहते हैं जहान रंतर के वदि होती है इन प्रयकंदाव और स्थाओं की इस उतर उक्ते Candium इसको सक्रिय क्याते हैं इन तर्टी प्रवार विक्ति का तो इस प्रकार से जो तर्टी प्रवार विक्ति के रूप में पायाती हैं इनकी स्रैजणा भी इसी प्रकार के पाइजाती है, तकि उत्वाल मिक्ती के समान, तेकिन इनकी जो लेगो हुए, जो इनको सुधर से अलग रखती है, वह काई चौड़ी पाइजाती है, उसकी जो चौड़ाई है, वह एक निल से दस निल के बराबर इनकी चौड़ाई जाजार फिट धहरी भी ये लेवुल पाइदाते हैं इससे इसके अंदर आसानी से जो बहार से जहाव है वो इसमें विच्रण कर सकते हैं नहींजेशन कर सकते हैं कि जो पाष्टीलिया के उत्री पूर्ष चित्र के भाग है उसके अंदर एक ग्रीट वेलियर फ्रीफ पाइदाती हैं और यह वहारा शोग के नील है वहां तक पहली पाइदाती है तो इस प्रकार की रोजिक परवाल-विक्तियां इसलिद अदर पैसास परकार की परवाल-विक्ति नाम जिया जिया है एक ऑफफब की लगून जो इनके मद्य में है उसकी जो चुड़ाई होती है दस से साठ मील के बढ़ाबत पाई जाती है उसे चार और यह जो प्रवालवले पाई जाता है प्रवाल व्ले मद्वी पीछ में से कटा होता है जिससे कि आसानी से जो समुद्री जल है और थंदर का जल सोजल है वापस में इस उसे से कुमनी के करता है यहां से जो समोजिदी जहाज है वह वह आसानी से इसमें अवेश कर जाते हैं तो यह जो माद्धीक के दीप है उसमें जो विभीन उसके पर्देश है वो अटौल के रूट में पाई जाती है यह जो आर्थिक महत्य है को रडिस का प्रवाय का उसके बार में चर्चा करनेंगे जो फर्वार मिस्तिय नहीं होती है और इस पर्वार मिस्तियां के आश्पास पर कंप्वार आथो उनके लिए इनकी उपसिती हैं काफी मेंध्योपोर्स पाई जाती है। यह जो काफी प्रकार के कोरल्स होते हैं, काफी किंती प्रकार के सुन्दफ पाई जाते हैं। उनको जो जो घरों के अंदर डेपोर्टिव पीस के रूप में उनका उप्योग किजा जाता है। कि जो लाल डुम्हे कोरल्स होते हैं और लनफाइक कोरल्स होते हैं इनका विभिन दवईयों उप्युर्स कि जाजाता है तो कोरल कंकार होते हैं और कोरल जो कोरल से हैं चलतु होते हैं उनके जो कोरल कंकार हैं उनका उपयोग बिल्डिंग मेट्रिल के रूप में क्या जाता है उनके द्वारा बिल्डिंग बनाए जाते हैं कोरल जो कंकार होते हैं उनका उपयोग कच्छे माल के रूप में क्यों नवराने के लिए पूंतारे बनाने के लिए रसमिट बनाने के लिए पिजाए है उसके पर अ होते हैं उनको जो समुद्र के और शहरों के बीच में तट होते हैं वहाँ मेडे मेड होती है होए हैं जो रोकती है उसमुद्री को पाम होते हैं से चटों की और उस सहाँ की रुप्छा की जाती है कोई बीके द्वारा जो प्राकर्टिक आवास है जो जीओं को परदार कि जाता है इनंसे बहुत प्रकार आपके बिसमुझली या जो जली आदर होते हैं वो पाइदाते हैं, इस पंजेश पाइदाती हैं, वो यह फिरा बोलश का एकनलोटा जंतु आसानी से अतना हवास बनाकर रहते हैं, अभी इनके अंदर हवास बनाकर रहते हैं, यह वीपर प्रकार के आर्थिक महत्र है, कोरल जीश के, धन्यवार, नमश्कार यह सी पत्रमट साथ चात्रों का स्वागत है, आज के लेक्चर में, आज हम परवाल भित्ती, कोरल भीज के बारे में जड़्चाएं करेंगे, जो कोरल जीश परवाल भित्तियां होती हैं, वे समुद्र के अंदर, चूने से निर्ट के बन लिमित, किलो के रूप में, गेडो के रूप में पाई जाने वाली संचना पहराती हैं, यह है जो जनतों के पॉलिफ अवस्थाएं होती हैं, उनके भाहिकलकार के रूप में इनका निर्मार की जाता है, यह जो पॉलिफ अवस्था है, लेक्ट्रा की वहर इस्थान वद र तरफा वह एलेही परेंद के द्वारा अपनी तंख्या में मर्दी करते ही और इसके मर्दी के मादिम से किसी करोनिय का आकार प्रंतर बढ़ता रहता है जो पुराने पोलिय जन्तु होते हैं तो मतले जाते हैं यह जन्तु उन उखते रहते हैं इस प्रकार से यह जो बाही कंकार है मरिजनतों का वह एकत्र होत रहता है तीले ग्रूप में और यह तीले फिर परवार्विति ग्रूप में परवर्दित हो जाते हैं जो इभिन दीप है उनके चारों ओर इन परवार्वितियों के निर्माण में मुख्थ है जो एक्टिनो जोवा वर्फ है से इंट्रेटा का उसके मेड्रो पोराइट गन के जंतु इसके यह में सहयों करते हैं भाग देते हैं और उन्डे सहयों के लिए जो Hydroforine और एक्टिनो परवेर्यन से इंट्रेटा होते हैं वे भी इसके यामें भाव देते हैं कि कोलर प्रीफ निर्मान के लिए गरम और उठ्थे पानी की आश्टा होती है जिस पानी का ताफ प्रीजिर से ओपन होता है वहां कोलर प्रीफ निर्मान आशानी से यह राता है अताह कि यह क्रुण रीय में इंडो पेससिक अलगेंद जो रीजन होते हैं फिलPalोंडा के के शाइड़ महां नुश्यक war एंडमा में नोर्थ के साइडवाले वहां इंटेव शिती उबहचन की अधिक पाई जाती है यह जो कोरल रीफ होती है इस प्रकार की पाई जाती है जो पहले प्रकार की कोरल रीफ है उसे तक्ति प्रवाद्विष्थी का नाम दिया गया है प्रिंजिंग रीफ कि जो पॉरल पीस है इस प्रकार की वे हैं जौना मुख्य दीच तथा महादिर्पों के तटों के चारों और एक प्लेटफॉर्म के रूप में पाई जाती है और इन पॉरल रिस्क और समुझे तटों के मद में जो एक जोथाई मील है उसके दूरी पाई जाती है जो समुझे तट है और तक्किय प्रवाल्मक्ति होते हैं उनके मद में एक संक्री नहर पाई दाती है इसमें समुझे जब भरा रहता है इसको लेघॉर्प कहते हैं इसकी जो गहराई है 20-30 प्रेदम पाइडाती है और इसके चार ओर कोड़र प्रिफ जिसे हम तर्क्ती प्रवाल बूती क्यारते हैं तो यह आईलेंड है जीप है और इसके चार ओर o एक लैगुन पाइडाता है जिसकी जो गहराई है 20-30 पाइडाती है और उसके बाहर समुझगते तरह यह जो जो प्रोण है कि ऐजो तक्रिय प्रवाल भिती होती है उसका जो समंद्री तक्रिय और जो उसकी तरफ जो छेट्र होता है उसको हम प्रवाल कोर कहते हैं जहां रंतर वर्धी होती है इन पूलिक परस्थाओं की इन तर्त पुक्त रहते हैं इसको सक्रिय जो चक्रिब कि एई क्याते हैं घो हुप तो इस कह से जो चुत प्रवाय म्य क्या आ हैं 거기 ऺीक्ची के रूप में पाजा थिनकी इसी प्रकार की पाइजाती हैं तेकिन इनकी जो लेगुन हुए जो इनको सुधर से अलक रखती है वह काफी चोड़ी पाइजाती है उसकी जो चोड़ाई है वह दस कि एक मिल से दस मिल के बराबट उनकी चोड़ाई पाइजाती है वह घ्राई इनकी यह जो फट गहरे भी यह लेगुन पाइजाते हैं इससे इसके अंदर आसामी से जो बहार से जहाग है वह इसमें विच्रण कर सकते हैं नहीं जेशन कर सकते हैं वे जो पास्टेलिया के उत्रिपुर्शचित्र के भाग है, उसके अंदर एक Great Ballier Reef पाई जाती है और यह कुमारा सो नियर है, वहां तक पहली पाई जाती है तो इस प्रकार की रोजिक प्रवाल विक्तियां इसे प्रकार की जो प्रवाल विक्ति है उसको प्रवाल विक्ति है उसको प्रवाल वुले का नाम दिया जाया है एक जो प्रवाल वुले हैं यह है एक घोड़ी की नार्नुमा आकर्थी पाइजाते हैं और एक लेगून की चा कि उसकी जो चुड़ाई होती है दस से साथ मिल के बड़ाबत पाइजाती है उसके चार और यह जो प्रवाल वलेग पाइजाता है प्रवाल वलेग मद्वी पीछ प्रॉमनिक से कटा होता है इससे कि आसानी से जो समुंद्री जल है और थंद्रगत-जल-चल है वापस में इस तो यह जो माल्दीट के दीप है उसमें जो विभीन उसके परदेश है वह इस आटॉल के रूट में पाई जाते हैं यह जो आर्थिक महत्य है परवाल मित्यों का उसके बारे में सच्छा करते हैं यह जो परवाल विष्टियां होती हैं काफी पुरानी होती है और इनके अंदर जो प्रवाल की उपस्ति है वो काफी देखी जाती है तो यह जो प्रवाल विष्टियां होती है यह इस परवाल विष्टिय के आसपास प्रवाल की खोज करती है उनके लिए इनकी उपस्ति है क काफी मेन नेखेफ़ोन पाई जात decor एक एक वधे जो काफी प्रकार के प्रॉरल्श होते हैं क्कंती प्रकार है की अध्यों विल्प लेविैंस के जुदरव प्योग की जाता है नेमिदिद विभी हैं उनके जो कंकान है उनका उपयोग मetral के रूप में विल्डिंग बनाने के लिए के जाने लूए को पूर्ण इस केल्कटन होते हैं उनको जो समूद्र के और शहरों के बीच में जो तट होते हैं वहां मेड़े बनाने के काम में लिया रहता है और इस से इनरी मेड़ होती है वह है जो समूद्री एरोजन है उसों रोकती है हैं तक समूजरी कि पां होते हैं साइकलों होते हैं उसे चपों की और उस सहर की दवारा जो प्राक्रक्रटिक आवास है जो जीवों को प्रदान की जालता है। इनमें बहुत प्रकार के बिसमुजली या जो जली पादफ होते हैं, वो पाइदाते हैं, इस्पंजेश पाइदाती हैं, पुरिफेरा, पुलसका, एकानुवेटा दंतु, आसानी से अतना हवास बनाकर रहते हैं। हमें प्रकार के मसलिया होती हैं, यह अभी इनके अंदर हवास बनाकर रहती हैं। यह विप्रकार के आर्थिक महस्त है, कोरल देश के। धन्यवार।